Hello dear student, welcome to Kotputli Law Education. आज हम बात करेंगे कुछ जो LLB कर रखे हैं स्टूडेंट, उनके लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, बहुत अच्छी जो ऑफिसर वैकेंसीज आई हैं उनके बारे में। तो हम दो वैकेंसीज़ के लिए बात करेंगे कि कितनी क्या पोस्ट है, कैसे आपको फॉर्म अप्लाई करना है, क्या प्रोसेस रहेगी, क्या पढ़ना होता है और क्या डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है। तो ये सारी कंप्लीट डिटेल आज हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो आप इस वीडियो के लास्ट तक बने रहें, वीडियो को लाइक और शेयर भी कर लें, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, साथ ही बेल आइकन पर भी प्रेस कर लें, जिससे आगे आने वाली वीडियो अपडेट आपको प्रोवाइड होती रहे। तो देखिए, सबसे फर्स्ट है CCI young professional notification 2024 का आया है, जिसमें 22 वैकेंसी है। The Competition Commission of India CCI का फुल फॉर्म है। New Delhi has announced a recruitment notice for 22 young professional position across different field offered on a 1 year contract basis in Delhi. मतलब यहाँ पे क्या है कि 1 ईयर के लिए कॉन्ट्रैक्ट बेसिस रहेगी ये जॉब और डिफरेंट फील्ड्स में है। इसमें रोल्स है graduate and post graduate with experience in IT, economic, law and data analysis. मतलब इसमें तीन चार तरीके की पोस्ट है, जैसे जिसने IT कर रखी हो, इकोनॉमिक्स से हो, लॉ डिपार्टमेंट से हो, मतलब जिसने LLB कर रखी है, और डेटा एनालिसिस। और इसकी जो लास्ट डेट है, एप्लीकेशन की लास्ट डेट है सबमिशन की, वो 27 सितंबर है। ठीक है, अब इस वैकेंसी की डिटेल देख लेते हैं हम। इसमें है पोस्ट का नेम है यंग प्रोफेशनल ग्रेड फर्स्ट और ग्रेड सेकंड, टोटल वैकेंसी 22 है। फील्ड देखो economics, law, IT and data analysis. Age limit है 30 और 35 ईयर। अब देखो क्वालिफिकेशन है ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट, और सैलरी है जो कि 60,000 और 80,000 पर मंथ रहेगी, वो आपकी पोस्ट के अकॉर्डिंग। सिलेक्शन प्रोसेस है इंटरव्यू, मतलब इसमें कोई टेस्ट नहीं है, डायरेक्ट इंटरव्यू से ही आपकी जो जॉब है वो इंटरव्यू सिलेक्शन के बाद ही आपकी डिसाइड की जाएगी। और क्लोजिंग डेट है जो कि 27 सितंबर है। लोकेशन है जो कि वही न्यू दिल्ली रहेगी आपकी। अब देखो वैकेंसी है जो कि लॉ ग्रेड फर्स्ट में है, 10 वैकेंसीज है यंग प्रोफेशनल्स की, इकोनॉमिक्स में 8 है, मतलब ये अलग डिपार्टमेंट है, हम लॉ की बात कर रहे हैं, तो 10 जो वैकेंसीज है वो आई हुई हैं। उसके बाद है young professional eligibility criteria law, इसमें LLB आपकी कंप्लीट होनी चाहिए और साथ ही में registered as an advocate in any state bar council in India in term of advocate act 1961 और रेलिवेंट एक्सपीरियंस। ठीक है, एक्सपीरियंस की भी बात करेंगे कि किस डिपार्टमेंट में आपका होना चाहिए, ये ध्यान रखना है। LLB complete, साथ ही में स्टेट बार काउंसिल में आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए एडवोकेसी के लिए।
ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी आ रखा है कि आपको जो एप्लीकेशन है वो कहाँ पे कुरियर करवानी है। ठीक है, तो आप देख सकते हो इंटरव्यू के बिहाफ पे सिलेक्शन होगा। एप्लीकेशन की लास्ट डेट 27 है और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वगैरह ये जो एक साइट भी दे रखी है वेबसाइट, इस पर आप जाके और भी चेक कर सकते हो अपने बिहाफ पे कि जो भी आपको डिटेल्स और भी चाहिए। पर हम आपको वीडियो में सारी जो भी इस एप्लीकेशन फॉर्म से रिलेटेड जो भी डिटेल्स हैं वो इस वीडियो में भी दी गई हैं। ऑफिशियल आप इस वेबसाइट से और भी चेक कर सकते हैं। देखिए इसके बाद है ये इसका एड्रेस है जहाँ पे आपका एप्लीकेशन है जो कि कुरियर या फिर पोस्ट करवानी है, ये इस जो एड्रेस पे है यहाँ पे करवानी है। इसमें लास्ट डेट भी इसीलिए बताई हुई है कि इससे पहले पहले आपकी एप्लीकेशन यहाँ पे पहुँच जानी चाहिए। यहाँ पे देखो एक्सपीरियंस बता रखा है आपको कि जो एक्सपीरियंस है वो एक्सपीरियंस इन जुडिशियल और legal work in Supreme Court, High Court और एनी अदर कोर्ट, मतलब आपका लीगल और जुडिशियल कोई वर्क होना चाहिए जो आप किसी भी कोर्ट में हो सकता है। गवर्नमेंट और ए रेगुलेटरी अथॉरिटी और ए ट्रिब्यूनल और एनी सिमिलर फॉर्म, मतलब इनमें भी आपका जो है लीगल वर्क हो सकता है। Professor, reader, lecturer of law of any recognise university, professional institute of India और abroad with specialization in teaching competition law और लीगल मैनेजर और above in the corporate sector having experience और हैंडलिंग, मतलब ये जो लीगल मैनेजर भी आप हो सकते हो किसी भी कॉरपोरेट सेक्टर में, उसका एक्सपीरियंस हो, मर्जर एंड जो भी मतलब कंपनीज है उसमें भी अगर आप कोई लीगल वर्क करते हो तो यहाँ आप ये फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। ये इसकी कंप्लीट जो एप्लीकेशन है वो है, ये आपको इसका PDF है जो कि कंप्लीट, ये आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा। तो आप जो है टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे रखा है, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं। एक आई हुई है पावर ग्रिड लीगल रिक्रूटमेंट 2024, इसमें 9 लॉ ऑफिसर ट्रेनी पोस्ट है और इसमें जो एलिजिबिलिटी है law graduate, apply online through Power Grid online registration page 7 नवंबर से और 27 नवंबर तक रहने वाली है। Power grid law recruitment 2024 through CLAT 2025 trainee law है, 9 वैकेंसी है इसमें। इसमें है एज देखो maximum 28 year as on last date submission of online application. Upper age relaxation 3 year है OBC की, 5 ईयर है SC की और 10 ईयर है PWBD की। मंथली सैलरी है basic pay 40,000 along with extend IDA, HRA and perks at the rate 12% of basic pay.
इसमें बता रखा है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, तो देखो फुल टाइम 3 ईयर LLB और 5 year integrated law LLB course with not less than 60% marks, मतलब आपके जो है 60% एग्रीगेट होना चाहिए। अगर CGPA है तो भी इसमें इतना फॉर्मूला होना चाहिए। कॉमन लॉ एडमिशन टेस्ट का स्कोर होना चाहिए साथ में। सिलेक्शन प्रोसेस है कि आपको shorting list on the basic of CLAT 2025 score के अकॉर्डिंग किया जाएगा। ग्रुप डिस्कशन होगा, मतलब GD होगी और पर्सनल इंटरव्यू होगा, GDPI भी होगा और साथ में आपके क्लैट के स्कोर से आपको इसमें शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा ऑफिसर ट्रेनी में। और the online application window from Power Grid officer trainee law 24 की जो ओपन है वो 7 नवंबर से और 27 नवंबर तक होंगी और रजिस्टर्ड है जो कि पावर ग्रिड वेबसाइट से क्लैट 2025 एप्लीकेशन नंबर, क्लैट का रोल नंबर और अदर जो भी नेसेसरी इन्फॉर्मेशन है वो सारी आपको फिल करनी होगी। तो ये कंप्लीट दोनों वैकेंसीज ट्रेनी लॉ के बारे में हमने आपको बताई है। आगे भी ऐसी ही लीगल अपडेट्स के लिए आप हमारे चैनल के साथ बने रहिए।